हेलो फ्रेंड्स तो वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल तो आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई इंट्रेस्टिंग वीडियो में फ्रेंड्स हम दान्स चंद मूर्ती कलाकार का पार्ट सेकंड लेके आ चुके हैं जिसमें कि हम आपको सजरवजार की काली जी दिखाएंगे जो की 2022 की है अभी पात दिन वासते नवरात्री हैं आपको दिखाते हैं कितनी काली जी बन चुकी है वहाँ पर इसी मौसम भी जा रही है आपको दिखाते हैं कि वहाँ की काली जी कैसी है जो की 11 फुट की मूर्ती बताई जा रही है आपको दिखाते हैं वीडियो में आई चले तो दोस्तों पहुच ही गए दालचंद मूर्ती कला केंद्र तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि मूर्तियों पर काम चल रहा है और ये सामने छोटे छोटे सेर रखे हुए है तो आप लोग देख सकते हैं सेर के उपर मिट्टी लगाई जा रही है देखिए ये देवी जी की मूर्ती है जे आप सामने बताईए कौन सी मूर्ती है ये काली जी है ये सत्यम कॉलोनी की काली जी है आप लोग देख सकते हैं आप छोटी वाली देवी जी की मूर्ती को देखिए कितनी सुन्दर लग रही है तेर की घिसा ही हो चुकी है अभी तक की सबसे वड़ी काली जी ये है जो सामने है ये बरुवसागर वाली है ये सामने है य जी की हाइट कितनी होगी अंकल जी बहुत ही सुन्दर और प्यारी प्यारी मूर्ती बनाते हैं आप सामने देखिए ये सत्यम कॉलानी की काली जी है जो कि हमने पहले भी दिखा दी आपको ये देवी जी की मूर्ती है जो आप देख सकते हैं कितनी सुन्दर है इधर पर कुल नौ काली जी बन रही है सामने भी काली जी है देखिए आप अभी इन काली जी की मूर्ती पर घिसाई हो रही है आप देख सकते हैं और देखिए वहाँ पे कितनी छोटी और सुन्दर प्यारी देवी जी बनी रखी है तो आप लोग कमेंट में बताइए ये लोग मूर्तियां कैसी बनाते हैं सुन्दर सुन्दर और प्यारी प्यारी देखिए ये मूर्ति काली जी की है अंकर जी के सिक्स पेक है इधर पर दे कैसी है यह राक्षत वाली देवी जी बनती है जो कि हमारे धर पर बहुत बैठती है यह देवी जी तो आप सामने देख सकते हैं कि सभी मूर्टियों पर लगातार काम हो रहा है अगर दोस्तों आपको इन से मूर्टि बनवाना हो तो हम आपको इनका एड्रेस बता देते हैं पिछोर में ईश्वर मेरिज गार्डन के सामने विलकुल